हेलो फ्रेंड्स, इस टॉपिक में आप जानेंगे कि एस सी एस टी वर्ग के व्यक्ति से यदि आप जमीन खरीदना चाहते हैं, कृषि जमीन या आवासीय प्लॉट, रेजिडेंशियल या हाउस, ठीक है, तो उस पर खरीदने के नियम क्या हैं, नए नियम क्या हैं, और यदि मान लीजिए आप जमीन खरीदना चाह रहे हैं तो संपूर्ण प्रक्रिया क्या है, लेटेस्ट अपडेट के बारे में आप जानेंगे। एक चीज मैं और बता दूं कि मैं एक आदेश के बारे में भी बताऊंगा कि यदि इन नियमों को फॉलो नहीं किया तो राज्य सरकार जमीन निहित कर लेती है, ठीक है। ये आदेश भी मैं आपको एक साथियों दिखाऊंगा, क्योंकि अभी रिसेंट में कुछ दिनों पहले एक व्यक्ति ने डॉक्यूमेंट्स के वेरिफिकेशन के लिए मुझसे कॉल किया। जब मैंने वेरिफिकेशन किया तो पता चला कि वो जमीन जो खरीदना चाह रहा है चाह रहा है जिससे उस जमीन को राज्य सरकार ने जब्त कर लिया है इस नियम का उल्लंघन के कारण, ठीक है। वो आदेश भी दिखाऊंगा, बहुत ही महत्वपूर्ण आदेश है, ठीक है। एक चीज और साथियों, यदि आप कानूनी सलाह लेना चाह रहे हैं या आप मान लीजिए कोई भी जमीन खरीद रहे हैं और उसका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाना चाह रहे हैं कि जमीन सही है कि नहीं, तो आप करवा सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया गया है। आते हैं अपने पॉइंट पर, फर्स्ट पर साथियों, जैसा कि एस सी एस टी से जमीन जो है खरीदने पर एस सी एस टी वर्ग के जो भी व्यक्ति हैं उन्हें जमीन बेचने पर, खरीदने पर नहीं, बेचने पर सरकार ने रिस्ट्रिक्शन लगा रखे, पर जो है प्रतिबंध लगा सकते हैं। क्या लगा रहे लगा दिए क्या आप लोग जमीन नहीं बेच सकते, क्यों? क्यों वो भूमिहीन ना हो जाएं, भूमिहीन ना हो जाएं, ठीक है ना। अब साथियों इसका प्रोविजन किया गया है धारा एक सौ सत्तावन का, जो कि U P Z A L R में था, ठीक। अब कानून में संशोधन हुआ, नया कानून आया यू पी आर सी दो हज़ार सोलह, उसमें फिर से एक सौ सत्तावन की जगह कानून धारा अट्ठानवे बना दी, ठीक है। अब धारा अट्ठानवे प्रतिबंध लगाती है, रोक लगाती है कि एस सी एस टी वर्ग के व्यक्ति जो हैं वो किसी अदर कास्ट को जमीन नहीं बेच सकते हैं, ठीक है। सेक्शन अट्ठानवे अनुसूचित जाति के भूमिधरों द्वारा अंतरण पर प्रतिबंध, क्या आप ना कोई बैनामा कर सकते हो, ना दान पत्र दे सकते हो, ना वसीयत कर सकते हो, रिस्ट्रिक्शन लगा रखे। अब अब मैं बता रहा हूं सेक्शन अट्ठानवे के नियम क्या क्या रिस्ट्रिक्शन है और किन कंडीशंस में आप खरीद सकते हो, ठीक है साथियों। पहली चीज ये है साथियों, अगर आप ये सोच रहे हो कि मैं आवासीय प्लॉट खरीद सकता हूं या मैंने आवासीय का स्टाम्प पे किया है तो खरीद सकता हूं, कुछ नहीं होगा, गलत सोच रहे हो, राज्य सरकार जमीन जब्त कर लेगी आपकी और आपको वहां से हटा देगी, ठीक है। तो ये नियम जान लेना जरूरी है। देखिए साथियों, यू पी आर सी section अट्ठानवे ये कहता है कि यदि कोई भी बंदा जो एस सी एस टी का नहीं है, अन्य कास्ट से है, वो जमीन खरीदना चाह रहा है एस सी एस टी की, तो वो नहीं खरीद सकता है, ठीक है। अगर खरीदना है उसे तो कलेक्टर की लिखित परमिशन ले, उसके अनुवाद जो है वो विक्रय, दान, बंधक, पट्टा, ठीक है, या मान लीजिए वसीयत तभी कर सकता है कलेक्टर यानी कि डी एम की लिखित परमिशन ले, ठीक है। अब सवाल आता है कि सर मैं लिखित परमिशन कैसे लूं, उसका प्रोसेस क्या है, तो प्रोसेस के बारे में बात बाद में बात करेंगे। पहले ये जान लीजिए कि किन कंडीशन में परमिशन मिलेगी, ठीक है। सबसे पहले जो S C S T वर्ग का व्यक्ति जो है, जो बंदा है, वो आपको ज़मीन बेचना चाह रहा है, तो उसके पास ज़मीन जो है वो लगभग साढ़े तीन एकड़ से अधिक होनी चाहिए। ये ज़मीन बेचने के बाद बचनी चाहिए, पहली चीज़, ठीक है। दूसरी साथियों ये है कि अगर उस बंदे का कोई भी उत्तराधिकारी नहीं है, कोई भी बेटा बेटी प्रथम वर्ग में कोई भी उसका उत्तराधिकारी नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में भी डी एम जो है वो जो परमिशन है वो दे सकते हैं, ठीक है, कि आप खरीद लीजिए, ठीक। दूसरा ये हो गया। तीसरा है साथियों कि यदि मान लीजिए कोई अनुसूचित जाति जनजाति का व्यक्ति है, उसने ज़मीन खरीदी थी या उसकी ज़मीन कोई पड़ी है, लेकिन वो उस ज़मीन से दूर कहीं दूसरे राज्य में या दूसरे ज़िले में रहने लगा है, जो कि अब वो नहीं आ, आता जाता है, वहीं पे बस चुका है, ठीक है, अब उसे वो ज़मीन बेचनी है, तो ऐसी कंडीशन में भी इस आधार पे भी वो कलेक्टर से ज़मीन बेचने के लिए परमिशन ले सकता है। तो हमने जो है वो तीन कारण बताए, ठीक है। मान लीजिए उसका उत्तराधिकारी कोई जीवित नहीं है, ठीक है, या वो दूसरे राज्य में रह चुका है, या उसे कोई गंभीर बीमारी हो गई है, इलाज के लिए उसे भाई पैसों की सख्त ज़रूरत है। तो ये तीन चार कंडीशन हैं, ठीक है, जिन्हें आप पूरा कर लेते हैं तो कलेक्टर, जो भी कलेक्टर हैं उन्हें संतोषजनक जवाब मिल जाता है, ठीक है, तो वो S C S T वर्ग के व्यक्ति को ऐसी ज़मीन बेचने के लिए परमिशन दे सकते हैं कि भाई आप अपनी ज़मीन बेच लीजिए, ठीक है। और लिखित परमिशन मिल गई तो आप ज़मीन बेच सकते हो, कोई भी आपको दिक्कत परेशानी नहीं आएगी, ठीक है साथियों, पहली चीज़। अभी मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर मान लीजिए आपने उल्लंघन कर दिया तो क्या होगा, ठीक है। आपने आवासीय प्लॉट खरीदा तो उसकी भी रजिस्ट्री कैंसिल हो जाएगी, आदेश दिखाऊंगा आपको, ठीक है साथियों। अब ये तो हमने बता दिए आपको कि भाई कौन कौन सी कंडीशन है जब आपको परमिशन मिलेगी। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई दो हज़ार बाईस में एक आदेश आया था एस सी एस टी की ज़मीन बिना परमिशन के खरीद सकते। भाई वो कानून टाउनशिप पे लागू होता है, कृषि ज़मीन ऐसे प्लॉट्स पर लागू नहीं होता है। और कोई भी कानूनी सलाह लेनी है या कोई ज़मीन खरीद रहे हो, डॉक्यूमेंट चेक करवाना है तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो, कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया साथियों, ठीक है। अब सवाल आता है कि सर ये कारण मैं फॉलो करता हूँ, अब परमिशन कैसे लें? तो परमिशन के लिए साथियों आप जाइए अपने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जो है वो कलेक्टर के यहाँ आप जो है आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। और आर सी प्रपत्र अट्ठाईस में जो है वो कलेक्टर जो है वो आवेदन करेगा, ठीक है, जांच भेजेगा, जांच जो है तहसीलदार, पूरा प्रोसेस है वो आप पूछ सकते हैं, या मान लीजिए उस पर नेक्स्ट वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि फुल प्रोसेस क्या है, ठीक है जी। अब साथियों देखिए, मान लीजिए आपने परमिशन ले ली, ठीक है, आपने ज़मीन खरीद ली, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी, मात्र एक यही प्रोसेस है। अब साथियों क्वेश्चन होगा कि भाई मैंने तो आवासीय प्लॉट खरीदा है, ये नियम आवासीय प्लॉट्स पे लागू नहीं होते। तो जो कोई व्यक्ति एडवोकेट ऐसी बात कह रहा है कि आवासीय पर लागू नहीं होंगे, उससे ये पूछ लीजिएगा कहाँ पे सर लिखा है, वो कानून हमें दे दीजिए, ठीक है ना। पहली चीज़ साथियों, यदि आप एस सी एस टी बंदे से आप कोई आवासीय प्लॉट या घर मकान खरीद रहे हो तो उसका भी सेक्शन अट्ठानवे कराना पड़ेगा, ठीक है। मात्र इससे काम नहीं चलेगा कि मैंने आबादी का स्टाम्प पे कर दिया है, पहली चीज। ना मात्र इससे काम चलेगा कि मेरी रजिस्ट्री में ये आवासीय लिखा है, इससे भी काम नहीं चलेगा, ठीक है। आप परमिशन लीजिए। अब प्रॉपर्टी डीलर आपसे कहेंगे नहीं इसमें आवासीय लिखा है कुछ नहीं होगा, गलत है साथियों। अब आपको मैं आदेश दिखाने वाला हूं कि एक व्यक्ति ने एक प्लॉट खरीद लिया भाई, ठीक है, और वो प्लॉट जो है राज्य सरकार ने उस पर आदेश भी कर दिया कि भाई नियमों का उल्लंघन किया है, यानी कि सेक्शन अट्ठानवे जो कि पहले एक सौ सत्तावन था उसके नियमों का उल्लंघन किया है, अब ये सरकार जब्त जमीन करेगी, ठीक है। अब आदेश देख लीजिए आप। अब देखिए यहाँ पे आदेश देखिए, यहाँ पे लिखा है कि हेतु क्षेत्रीय लेखपाल को आदेशित किया गया कि क्षेत्रीय लेखपाल द्वारा अपनी आख्या प्रस्तुत की गई। देखिए एक केस चल रहा था, वहाँ पे कार्रवाई की सरकार ने, तो क्षेत्रीय लेखपाल को आदेश दिया गया था कि भाई आपका आख्या दे इस मैटर पे, जिसमें उसके द्वारा कहा गया कि ग्राम, देखिए ग्राम का नाम मैं नहीं बताऊंगा साथियों क्योंकि दूसरे की जानकारी मैं आपको नहीं दे सकता, बेसिक नॉलेज आप जान लीजिए, ठीक है। ये ग्राम जो भी है, ग्राम निवासी नत्था पुत्र अनुसूचित जात के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। उपरोक्त सभी साक्ष्यों क्षेत्रीय लेखपाल की आख्या दिनांक उनतीस नौ दो हज़ार तेईस से स्पष्ट है कि विक्रय धारा एक सौ सत्तावन का, पहले एक सौ सत्तावन का, का थी, अब सेक्शन अट्ठानवे कर दिया है, जो रिस्ट्रिक्शन लगाता है, जो अभी मैंने नियम बताए हो, ठीक है। भूमि व्यवस्था अधिनियम प्रावधानों के प्रतिकूल है। उक्त लेखपाल आख्या से स्पष्ट है कि मूलवादी द्वारा किए गए विक्रय विलेख यानी कि बैनामा एक सौ सत्तावन का के प्रावधानों के उल्लंघन हुआ है। अतः पुनर्स्थापन प्रार्थना पत्र स्वीकार करते हुए आदेश पारित किया गया कि ग्राम सरोरा परगना लखनऊ तहसील बक्सी जनपद लखनऊ खतौनी खाता संख्या और खसरा संख्या पर पूर्व नामांतरण दाखिल खारिज हो गया था, तीस छः दो हज़ार बीस निरस्त करते हुए भूमि राज्य सरकार में लाए जाने हेतु तो आख्या सेवा में प्रदर्शित है। आदेश का अंकन है, यानी कि सारी जमीन राज्य सरकार ने जब्त कर ली, खत्म कहानी। इसलिए सावधान रहें और कोई भी सलाह लेना चाहते ले सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के।